Hey guys, welcome back to the brand new video on this channel, this is Rahul Sharma and you're watching Gaming with Osmim YouTube channel So guys, this particular video is competitive players के लिए होने वाले हैं, जो कि competitive खेलना चाहते हैं And start करना चाहते हैं, याभी जो भी classic players है उनके लिए भी है क्योंकि उनको भी पता लग जाए है कि fights कैसे लेती हैं So basically, इस वीडियो में explain करने वाले हों कि guys, आपको fights कैसे लेनी है, ridge to ridge कैसे fights लेनी है अपने opponents के साथ So start करते हैं, हम start करने से बाले एक चीज़ डिसक्स करना चाहूंगा आपके साथ कि guys, अब जो भी competitive player है, जो competitive में अपना नाम गमाना चाहता है फटा वट से आर, ऐसा करो guys, 2-3-3 घंटे app खेलना start करतो, क्योंकि app real gaming है, app ही आने वाल है और जितने भी games होती है guys, किसी में भी tpp नहीं होता competitive है, competitive means app So app खेलना start करतो, PUBG वाल में जल्दी से जल्दी app आने वाल है जो भी guys, जितने players हैं, जो इस video को देख रहे हैं, अपने climate का share करना बताना उनको कि ऐसे से अपने fight लेना है, अपने लिए roll कर लो set भाई, कि कौन flank करेगा, कौन अच्छा करता है, किसका 1-1 set है Start करते guys, इस fight से YQL के players के आप position देख सकते हो, दो player यहाँ पे भी frame में आ रहे हैं एपेक्स के 4 player हैं, वो दूसरी side range के So यह ridge to ridge fight है, कैसे लेने के try करते हैं, कैसे मारते हैं, YQL वाले, एपेक्स को या एपेक्स बाले कैसे hold करते हैं Guys, memory को देखो, memory यहाँ पे बंदों को spot करने के try कर रहे हैं, उनको भी पता है कि हमारे उपर एक player है, वहाँ से भी nades आ रहे हैं, वहाँ से भी smokes आ रहे हैं तो बो भी continuously इनको find out करने के try करें तो आप अगर left hand side देख हुए तो दो player इकठे push कर चुके है FPX पे अभी XP इस time अगर इनको आवाज भी आ जाती है तो ये कुछ नहीं करते है क्योंकि memory उपर से damage देने के try करेंगे ये इधर से मारेंगे और दो player इनके इधर ही down हो जाते है तो ये basically fight कैसी है कि memory ने इनको tank किया और उधर से flank आया है दो players का दो पीछे से घुसके उनको मार जाया तो guys ये कुछ fights होती है बट ये according to situation, according to positions होती है तो हर fight में ऐसा मत करना कि ऐसे ही मारना सबको और उसके बद दो players और down कर देते हैं और YQL यहाँ पे जित जाती है तो YQL कैसे जिती है यहाँ पे guys बहुत अच्छे से उन्हों नों फ्लैंक करा और अभी अगर बात करूं मैं ये वाली position देखो WF के आप position देखने का बाकी squad है उनको अभी मतलब छोड़ दो So WF कलोथी squad है जो की नीचे है और यहाँ पे AHQ को जून में जाना है AHQ की बंदे बग्गी उठाते हैं यहाँ पे चले आते हैं So guys यह वाली fight से मैं आपको एक चीज़ सिखाऊंगा कि आपको position किसी हिसाब से रखना होता है अभी उनको पाता है कि भाई shack पे कोई गाड़े रुकी है So shack पे अभी यह गाड़े ठुक देते हैं But guys अभी देखना WF के players की position देखो एक अंदर है इन्होंने अपनी बग्गी यहाँ पे लगाई और shots कहां से आए पीछे से अगर यह player यहाँ पे shack के अंदर होता तो उसको नहीं मार पाता But उसकी position अगर आप देखो So उसकी position पीछे है वो पीछे रुका हुआ है And guys यह चीज़े आपको बहुत मतलो help करती हैं Competitives में अगर हम अपनी बात करें तो हम सारे players एक साथ रहते हैं एक साथ नहीं रहना चाहे थोड़ा अपने लिए अपना position find out करो वहां रहने के try करो एक बार knock मिलेगा दो बार knock मिलेगा बट guys उसके बाद आप सीख जाओगे न तो बहुत तंग करने वाले है squad को So अभी मैं आपको एक और fight दिखाऊँगा अभी जैसे कि बता है आपको यहां पर 4AM का squad भी है WF का squad भी है और YQL का squad भी है So अभी RNG का member को एक need मार के खत्म किया आता है अभी position देखना YQL zone में बैठा है WF को भी road cross करनी है And 4AM को भी आग जाना है 4AM बाले यहां पर जो as usual हर squad करता है जितनी भी utility उनके पास होती है Smoke करता है अंदरा निकले smoke ball बनाया गया And WF की side से भी smoke ball बनाया गया उनको पाता है कि WF बाले नीचे है सबको मतलब हर किसी को हर किसी की position का पता है कि यहां भी players है So WF भी smoke ball बनाती है अपने एक player को भेज जाता है Cover देखे पीछे से cover दे जा रहा है कि कोई बना निकला तो trade fire में उसको knock करेंगे एक player cross कर गया अब अगर अब इधर देखोगे So 4M भी zone में आ गई 4M भी try कर रही है पूरा zone में आने की And WQL यहां पर spot करने के try कर रही है But WQL को देखना भी guys अभी मैं आपको एक चीज समझाने की try करूँगा अगर आपको समझ आएगी वो WQL की side से सूख को knock दे जाता है अभी एक member down है 4M का And WQL के 4-4 member है इनको पता है कि इधर भी player है अभी देखो हसाकी को हसाकी spotting करने के try कर रहे है उदर से भी इन पर shots आ रहे है And हसाकी जैसे इधर देखेंगे So इनको knock कर जाएगा दो player But continuously nades आ रहे है अभी nades भी कहा रहे हैं एक और nades, दो nades चलेगे अभी ये इनको spot करने के spot नहीं होते हैं Nades निकालते हैं Nades थो करते हैं without cooking So cook नहीं करना होता है इस situation में आपको डालना है कि player आगे नहीं आए उनको लगे हर जगा से nades पर nades कर आ रहे हैं उनके player थोड़े busy भी हैं उधर But तब तक एक player को revive मिल गया दो player guard कर रहे हैं एक player revive दे रहे हैं अभी guys ये ऐसी situation होते है कि अगर आप nades पर आपके पास utilities है nades पर nades करते रहो दो player आपके जिंदा है एक player आपको fight player है दूसरी side पर nades पर nades आ रहे हैं So वो player थोड़ा मतलब push करने से वोड़ा डर जाते हैं कि नades है अपने कोई casualty मिली So वो बंदे मार देंगे So जबी भी आपको knock होता है उसी time जैसे compound में knock होता है stairs पर nade पर nade भर दो mollies कर दो जो भी आपके पास है क्योंकि throwables उसी time काम आते है So अभी एक और fight दिखाना चाहूँगा मैं जैसे WF को player को देखो आपी spot करा नीचे बैठा shots connect नीचे बैठा So guys यह मतलब quickness वो नीचे है बट इस पर अभी shots आते है दूसरी side से अभी दिखना इस बंदे का reflex दिखना अभी reflex की बात नहीं करूँगा बट एक और चीज की बात करूँगा Shots आते हैं जीने shot लेते हैं एंड एक सिक्रम डाउन अभी आप बोलोगे हाँ भाई reflex दिखा बट गाईज अभी इस चीज में एक और चीज दिखाना जाता हूँ आपको है जैसे slow motion में दिखाता हूँ जैसे इस पर shots पड़े ये बंदे ने spot किया spray किया जीने को down किया पर जीने को down करते करते ने double cross pick करने के ट्राई करते है pick right, pick left उससे aim कराब होता है बट गईज ये चीज से आपको aim कराब ने होगा वस single pick करने किसी भी side को कि आपका head न चिपके यहाँ पर अभी बहुत interesting हो जाती है fight अभी ये head को समझाने के ट्राई करूँगा यहाँ पर ड्राई के बिदल वीवन के दो बंदे A6 बहुत अच्छा खेलते है memory को knock दे जाता है यहाँ पर and जीने को देखना अभी ये competitive label है competitive label है ये so competitive में अगर आपने थोड़ा से miss किया आपको knock मिलेगा आपको perfect होना पड़ागा दूसरी side से A6 यहीं पर push कर जाते है एक पर ड्राउन करते है एक पर उनको knock कर देते है यहाँ पर ड्वीवन का एक और member है जीने भी उदर से push कर गे जीने को ये वेले scoping करके मारा जाते है उसके बाद इनोंने hip fire दिया knock करा and guys उनका एक और player net down है इनको पूरा का पूरा इनोंने YQL के squad finish करते है यह आपको guys मैं उपर थर्ड़ाई angle से बताऊंगा जो थर्ड़ाई अपना view होता है यहाँ पर provide करते हैं तो मैं आपको explain करने के try करूँआ अभी दोनों push कर चुके हैं right से और left से इनको मार दिया अगर दो player जो होते हैं वो अगर right से पुश करते हैं या left से पुश करते हैं तो उनको दिक्कत आ सकती थी एक hip fire में बंदे ले जाते हैं अभी guys यहाँ पर जैसे net down होते हैं तो A6 का member push कर जाता है उसी time push करता जहाँ पर casualty हुई इनको लगा कि fights उदर की हो रही है तो उसी time push करा यह चीज़ आपको ध्यान में रखनी पड़ती है यहाँ पर जीने भी आ गई थे जीने को पता था यहाँ भाइट होगी जीने ने भी same move केला बट जीने को यहाँ पर knock मिलिया एंड इस player ने वाइकोल के भी दूसरे player को finish कर दिया just 10HP बची थी heal किया बट दोनों side से push आया है एंड इनको मार दिया गया हासाकी की side से तो गाईज यह कुछ fights होती है आपको पता होना चाहिए कि आपको push कब करना है competitors में या कोई भी game है आपको पता होना चाहिए कि आपको कब जैसे push करना है तो दोनों side से same चीज करी गही जैसे उनकी fight हुई जीने भी इदर आके मारन लगे और भी उदर जाके मारन लगे जो V1 का member था उसने बहुत अच्छी fight ली यह चीज़ें आप सीखो मैं आपको try करता हूँ आप अपनी जाइट से समझाने की जितना मैं समझ सकता हूँ बट अभी सीखना आपको है आपके अगर वीडियो अच्छी लोगे तो फटाब फटाब से लाई लाइक से यह सब्सक्राइब कर दो और शेर कर दना अपने मेंबर से जो भी आपके team member आपके squad member होते हैं उनके आज शेर कर दना दिखाना उनको भाई की ऐसे से fight लेनी है अपने को वाई इसमें पीस आउट बबाई टेक केर